Good morning everyone. Continuing with our next topic. Next topic जो हमारा है that is renewal, cancellation and assignment of fire policy. जो फायर इंश्योरेंस पॉलिसी है वो इशू की जाती है एक साल के लिए। जो रिन्यूअल है पॉलिसी का वो आपको एडवांस में करना पड़ता है या फिर ड्यू डेट पर कर सकते हैं आप। जो सेक्शन है 64 fifth B of insurance act 18 1938 वो अप्लाई होता है यहाँ पर। तो जो प्रोविज़न है वो ये कहता है कि कोई भी जो इंश्योरर है वो रिस्क एज्यूम नहीं कर सकता किसी भी टाइप के इंश्योरेंस के लिए इंडिया में अनलेस और अनटिल जो प्रीमियम है उसे एडवांस में मिल जाए। इसके लिए कोई भी ग्रेस पीरियड अलाउड नहीं होता। तो जो इंश्योरर है वो रिस्क जो है वो तभी एज्यूम करेगा जिस डेट से उसको प्रीमियम रिसीव हुआ है। अगर पॉलिसी ने को आपने रिन्यू नहीं करवाया है ड्यू डेट पे तो वो पॉलिसी ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाती है और इसके लिए जो इंश्योरर है वो रिस्पॉन्सिबल किसी भी लॉस के लिए उस केस में नहीं होगा। Even during the policy period अगर कोई भी पार्टी कैंसिल चाहती है कॉन्ट्रैक्ट को करना तो वो कर सकती है। सेक्शन 64 फिफ्थ बी थ्री कहता है कि जो भी रिफंड होगा प्रीमियम का, जो भी ड्यू बनेगा due to cancellation of insurance, वो इंश्योरर पे करेगा इंश्योर्ड को डायरेक्टली। Then next आता है हमारा assignment. According to English law एक जो फायर इंश्योरेंस पॉलिसी है वो असाइन की जा सकती है with the consent of the insurer. लेकिन जब हम इंडिया में बात करते हैं तो जो असाइनमेंट है वो चूज इन एक्शन है as per the transfer of property act 1882। इसका मतलब है कि जो इंश्योरर की कंसेंट है वो ज़रूरी नहीं है। As per the section 38 of Indian insurance act 1938 जो असाइनमेंट है आप कर सकते हो by endorsement on the policy या by making a separate deed of assignment. जो भी ट्रांसफर और असाइनमेंट है वो कंप्लीट मानी जाएगी, इफेक्टिव मानी जाएगी from the date of endorsement. और जो रिसिप्ट है जब असाइनमेंट रिक्वेस्ट की मिल जाएगी तो जो इंश्योरर है वो उसी उस असाइनमेंट को रिकॉर्ड करेगा, वो अपने जो रिकॉर्ड्स हैं उसमें, और रिकॉग्नाइज करेगा असाइनी को एज द ओनली पर्सन जो एंटाइटल्ड है बेनिफिट्स के लिए अंडर दी पॉलिसी, और वही जो पर्सन है रिस्पॉन्सिबल होगा सभी लाइबिलिटीज के लिए जो भी ट्रांसफरर की लाइबिलिटीज थी असाइनमेंट से पहले और जो जिसके लिए असाइनर रिस्पॉन्सिबल था। Then section 49 जो है ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 का, वो डिस्क्राइब करता है राइट असाइनी की अंडर पॉलिसी। तो एज पर दिस सेक्शन जहाँ पर जो आपकी प्रॉपर्टी है इंश्योर्ड है अंडर फायर पॉलिसी, वो आपने बेच दी है या ट्रांसफ़र कर दी है फॉर कंसिडरेशन, तो जो असाइनी है उसके पास सारे राइट्स आ जाते हैं असाइनर के, और वो एलिजिबल होगा क्लेम को लेने के लिए, जो अमाउंट है क्लेम की उसको क्लेम करने के लिए, जिसके लिए पहले इंश्योर्ड या असाइनर एलिजिबल था। देन सेक्शन 135 जो है ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 का, वो डील करता है with assignment of rights under policy of insurance against fire. इस सेक्शन के अकॉर्डिंग जो असाइनी है वो एलिजिबल है और उसके पास सारे राइट हैं ऑफ सूट, जो भी कॉन्ट्रैक्ट उसके साथ बनाया गया है उसके थ्रू। तो जो असाइनमेंट है वो कंप्लीट हो गया है उस डेट को, तो क्योंकि जो असाइनी है वो डायरेक्ट बेनिफिशरी है पॉलिसी का और इंटाइटल है रिसीव करने के लिए जो भी सम है, unlike other forms of securities, मतलब अगर आप असाइनमेंट के अलावा अगर आप दूसरी चीज़ें अगर सिक्योरिटी पे कर रहे हैं जैसे मॉर्टगेज है, वहाँ पर आपको ऑटोमेटिक राइट्स नहीं मिलती, लेकिन अगर आप असाइनमेंट कर रहे हैं तो उस केस में आपके पास ऑटोमेटिक राइट्स आ जाती हैं। देन है आपका types of fire insurance policy. जो फायर इंश्योरेंस पॉलिसीज है उसे हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक है मेन टाइप पॉलिसीज और दूसरा है सब्सिडरी और स्पेशल टाइप पॉलिसीज। पहले हम बात करते हैं मेन टाइप्स पॉलिसीज की। मेन टाइप्स पॉलिसीज में कौन-कौन सी पॉलिसी आती है? सबसे पहला है स्पेसिफिक पॉलिसी। ये वो टाइप ऑफ पॉलिसी है जिसके अंडर एक डेफिनेट अमाउंट जो है इंश्योर्ड होती है स्पेसिफाइड प्रॉपर्टी पे, और इस पॉलिसी में जो क्लेम है वो up to that amount of insurance दिया जाएगा अगर लॉस आपका ज़्यादा है तो। अगर जो लॉस है वो कम है तो जो एक्चुअल लॉस का अमाउंट है वो पे किया जाएगा। तो जो एक्चुअल वैल्यू है सब्जेक्ट मैटर की उसे कंसीडर नहीं किया जाता है इस पॉलिसी में, और ना ही जो इंश्योर्ड है उसको पेनलाइज किया जाता है in case of under insurance. Then next है आपका वैल्यूड पॉलिसी। इस टाइप ऑफ पॉलिसी में फिक्स्ड अमाउंट जो है वो पे किया जाता है आपको, चाहे लॉस कितने का भी हुआ हो। तो before underwriting the insurance company inspect करती है प्रॉपर्टी जो आप इंश्योर्ड करवा रहे हो, और उसके बाद वो जो है कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करती है एग्रीड अमाउंट ऑफ इंश्योरेंस के लिए। तो at the time of loss no market value is considered, और जो कॉन्ट्रैक्टेड अमाउंट है वो आपको पे किया जाएगा बिना ये देखे कि आपका लॉस अमाउंट क्या है। Then next is your average policy.
वो पॉलिसी जिसमें एवरेज क्लॉज मेंशन होता है उसे हम एवरेज पॉलिसी कहते हैं। As per the average clause अगर जो आपकी एक्चुअल वैल्यू है प्रॉपर्टी की वो ज़्यादा है इंश्योर्ड वैल्यू से, तो जो कंपनी है आपको पे करेगी प्रोपोर्शनेट अमाउंट ऑफ लॉस। और ये जो कंडीशन है वो एप्लीकेबल होती है only in case of under insurance. For example, एक, एक जो वैल्यू है प्रॉपर्टी की वो टेन लाख रुपीज़ है, लेकिन आपने उसे इंश्योर करवाया एट लाख रुपीज़ पर, इसका मतलब कि एट्टी परसेंट टोटल वैल्यू का, तो जो अमाउंट है लॉस का वो आपका हुआ सेवन लाख। तो अगर जो इंश्योरेंस कंपनी है वो पे करेगी तो वो आपको सेवन लाख का एट्टी परसेंट पे करेगी, वो आपको सेवन लाख पे नहीं करेगी। अ, ये है आपकी एवरेज पॉलिसी। नेक्स्ट है आपका फ्लोटिंग पॉलिसी। फ्लोटिंग का मतलब क्या होता है? जो चेंज होती रहे, जो फिक्स्ड नहीं है। तो ये जो पॉलिसी है वो उन गुड्स के लिए ली जाती है जो डिफरेंट प्लेसेस पे होती हैं, जैसे स्टॉक्स हो गया, उसका जो नेचर है वो फ्लक्चुएटिंग इन नेचर है। तो ये जो पॉलिसी है वो उन ट्रेडर्स और प्रोड्यूसर्स के लिए अच्छी मानी जाती है जिनका जो रॉ मटेरियल या जो मर्चेंडाइज है वो डिफरेंट गोडाउन्स में रखा हुआ है और जो गुड्स है वो फ्रीक्वेंटली चेंज हो रही हैं। तो डिफ़िकल्ट है एक ट्रेडर और प्रोड्यूसर के लिए स्पेसिफाई करना गुड्स को और उनकी वैल्यू को, तो इसीलिए जो एवरेज रेट ऑफ प्रीमियम है वो यहाँ पर फिक्स किया जाता है और इन पॉलिसीज में एवरेज क्लॉज लगता है। Then next जो हमारा आता है that is subsidiary और special type policies. In addition to main type policies कुछ सर्टेन सब्सिडरी टाइप पॉलिसीज हैं जिन्हें हम स्पेशल पॉलिसीज कहते हैं। वो कौन-कौन सी है? सबसे पहला है कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी। कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी का मतलब है वो पॉलिसी जो कवर करती है मोस्ट ऑफ the risk, जो जनरली एक स्टैंडर्ड पॉलिसी कवर नहीं करती है। ये जो पॉलिसी है वो आपको कवर देती है against different types of risk like fire, explosion, floods, riots, storms, burglary, lightning etcetera. Then next है आपका री इंस्टेटमेंट और रिप्लेसमेंट पॉलिसी। जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि जो इंश्योरेंस कंपनी है वो आपको अमाउंट नहीं देगी, वो जो भी आपका प्लांट या प्रॉपर्टी है या सिमिलर टाइप ऑफ प्रॉपर्टी है या जो प्लांट है, वो जब भी आपका कोई लॉस हुआ है आपकी प्रॉपर्टी को, तो उसका सिमिलर टाइप ऑफ प्रॉपर्टी और प्लांट आपको, अ, देती है वो इन केस ऑफ लॉस या डिस्ट्रक्शन बाय फायर अगर आपका होता है। तो जो प्रॉपर्टी या प्लांट डैमेज्ड हुआ है वो उसी को रिपेयर कर देगी या उसी को रिप्लेस कर देगी। तो ये जो लॉस है वो इंडेमनीफाई किस टर्म्स में होता है, या तो रिप्लेसमेंट करके या रिपेयर करके। Then next है आपका कॉन्सिक्वेंशियल लॉस पॉलिसी। इस पॉलिसी को हम लॉस ऑफ प्रॉफिट पॉलिसी भी कहते हैं। जो कॉन्सिक्वेंशियल लॉस है उसका मतलब है इनडायरेक्ट लॉस। तो ये जो पॉलिसी है वो कवर करती है लॉस ऑफ प्रॉफिट्स अगर कंपनी को हो रहा है ड्यू टू स्टॉपेज या suspension of business due to fire. Under this policy standing charges, जैसे आप अगर कुछ इंकर कर रहे हो या आपकी कॉस्ट ऑफ वर्किंग इंक्रीज हो गई है, फायर की वजह से कोई एक्सीडेंट हुआ और उसकी वजह से आपके स्टैंडिंग चार्जेस इंक्रीज हो गए, कॉस्ट ऑफ वर्किंग इंक्रीज हो गई, टेम्परेरी अकोमोडेशन आपको हायर करनी पड़ रही है, उन पे जो भी आपका खर्चा आ रहा है वो ये पॉलिसी कवर करती है। देन नेक्स्ट है आपका डिक्लेरेशन पॉलिसी। ये पॉलिसी किस लिए यूज की जाती है, किस लिए आप इस पॉलिसी को लेते हो? फॉर टेकिंग केयर ऑफ जो भी फ्रीक्वेंट फ्लक्चुएशंस हो रही हैं स्टॉक्स में या स्टॉक की वैल्यूज में। तो जो इंश्योर्ड है वो सेलेक्ट करता है कि कितने अमाउंट ऑफ सम से उसे इंश्योर्ड करवाना है, और उस केस में जो इंश्योर्ड है उसे मंथली डिक्लेरेशन करनी पड़ेगी based on the average of the value जो रिस्क पर है हर एक दिन। और इन केस ऑफ लॉस जो क्लेम है वो सेटल होगा on the basis of declared value. Then next आता है हमारा इंडस्ट्रियल ऑल रिस्क पॉलिसी। ये जो पॉलिसी है डिजाइन की जाती है सभी टाइप्स के इंडस्ट्रियल रिस्क के लिए, और इसका जो ओवरऑल सम इंश्योर्ड होता है वो हंड्रेड करोड़, करोड़ रुपीस और अबव का होता है। तो ये जो पॉलिसी है कवर करती है रिस्क सभी जब से इंडस्ट्री शुरू हुई है तब से लेकर प्रोडक्शन तक, और इसमें fire, special perils, burglary, machinery breakdown, boiler explosion, damage of electronic equipment, machinery breakdown etcetera जैसे सभी रिस्क इंक्लूड होते हैं। देन है आपका ब्लैंकेट पॉलिसी। ये जो पॉलिसी है वो डिजाइन की जाती है as per the specific requirement of the insured. इस पॉलिसी के अंडर कोई भी डिस्टिंक्शन नहीं की जाती, कोई भी डिफरेंस नहीं किया जाता between fixed and current assets, और दोनों को इंक्लूड किया जाता है अंडर वन पॉलिसी। जो इंश्योर्ड है वो चूज कर सकता है एसेट जिसको वो इंश्योरेंस जिसके ऊपर लेना चाहता है। तो ये था हमारा टॉपिक टाइप्स ऑफ पॉलिसीज का। जो हमारा नेक्स्ट, uh, टॉपिक है procedure of taking a fire insurance policy, इसे हम कंटिन्यू करेंगे हमारे next lecture. Thank you so much.